शात्यों जब हम टेक्न लोजीकल डिवाइड को ब्रीज करने की बात करते हैं, तो भारत अपेक्षा करना भी बहुत स्वाभाविक है। भारत का सामर्थ, भारत का इनोवेशन कल्चर, भारत का इंफ्रास्रक्चर, भारत का स्कील और इनोवेटिव मैंपावर, भारत का favorable policy environment यह सारी बाते इस अपेक्षा का आधार है इनके साथ ही भारत के पास जो दव प्रमूख शक्तियां है वो है ट्रॉस्ट और दूसरा है scale बिना trust और बिना scale हम technology को कोने कोने तक नहीं पहुचा सकते हैं और मैं तो कहूंगा कि trust यह technology जो वरत्वान की है उसमें trust पुर्वशर्थ है इस दिशा में भारत के प्रयासों की चर्चा आज पूरी दुनिया कर रही है आज भारत सो करूर मोबाइल फोन के साथ मोस्ट कनेक्टेड डेमोक्रिसी अप दे वर्ल है सस्ते स्मार्टफोन और सस्ते इंटरनेट डेटा ने भारत के डिजिटल वर्ल का काया कल्प कर दिया है आज भारत में हर महिने आठ सो करोड से अधीक UPI आधारिट डिजिटल पेमेंट्स होते हैं आज भारत में हर दिन साथ करोड इजिटल पेमेंट्स होते हैं भारत के कोविन प्रेटफॉर्म के माध्यम से देश में दो सो बीस करोड से अधीक वैक्षिन डोज लगी बीते वर्षों में भारत ने 28 लाग करोड रुपिय से अधीक सीधे अपने सिटिजन्स के बैंक खातों में भेजे हैं डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसपर्ट जंधन योजना के माध्यम से हमने अमेरिका की कुल आवाजी से भी जादा लोगों के बैंक खाते खोले हैं और उसके बाद यूनिक डिजिटल आइडेंटिटी यानि आधार के द्वारा उन्हें ऑथेंटिकेट किया और फिर सो करोड से जादा लोगों को मोबाइल के द्वारा कनेक्ट किया झाल